इस फरवरी उनिसो इकतिस अज़ाद हमने तुमको चारू तरप से घेल लिया है बार आजाओ वर ना मार जाओगे सीने पे दुस्मनों की गौली न सहेंगे आजाद थे, आजाद है, आजाद ही रहेंगे मा भारती, मुझे माफ करना मैं तेरी इतनी ही सेवा कर सका बंदे मातरम 23 मार्च 1931 बागत सेंग, तुमें और तुमारे सातियों को फासी की साजा सुनाई गई है ये तो बड़ी खुशी की बात है वाट, तुमें फासी की साजा सुनाई गई है, तुम खुश हो रहे हो ये एज तो ने ने ड्रीम्स भूरा करने की है ड्रीम तो मैंने बच्पन में ही देख लिये थे जी ये देख रहे हैं आप इस मिठी को तुम ड्रीम कहते हो ये मिठी जलियां वाले बाग की है और इसमें खुण मिला है मेरे देशवासियों का इस मिठी की अजादी ही मेरा लक्ष है थुमे क्या लगता है, तुमारी फासी से इस देश को अजादी मिल जाएगी? Never! जब बहता खून शहीदों का, तकदीरे पल्टी कौमों की, बस इसी तरह, उजे पूरा विश्वास है, कि मेरी ये अजादी, ये कुर्बानी, जाया नहीं जाएगी. बगत सिंग, तुमारी फासी में जादा समय नहीं बाचा है, कोई आखडी कौईश? Any last wish? खून से खेलेंगे होली गर्वतन मुश्किल में है, सर्वरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, वक्त आने दे बता देंगे तुझे ऐ आसमा, हम अभी से क्या बताएं, क्या हमारे दिल में है, इनकलाब जिन्दा बाचादा! वारत माता की जै, अरे हां हां हम ठीक हैं, पहले तुम मुझे ये बताओ, तुम्हारी भारत भंग सेना कुछ गर भी रही है, नहीं, नोट पे नोट पा रहे हैं, फिर पे सरकार अपिजा कैसे चल रही है, ये सिस्स्टम कैसे चल रहा है, अरे भाईया, थोड़ा हला गुल मचाओ, थोड़ा किटरी-पिटर करो, अब आगे ध्यान रखना, दुबारा याद न दिलाना पड़े, आच्छा, चलो फोन रखो अब, अरे चचा, परसान काए हो, और दिक्कत है का, आरे मत पूछो, उपर से बहुत प्रसर है, और एक बात बताएं, देश की जीने भी ब जाम करा देंगे, एक तरफ ये युवा, जो भारत मदा के नाम पर अपनी राष्ट भक्ती सिथ करने में लगे, तो ही दुसरी और कुछ ऐसे समाजिक संक्ठन भी है, उनका मानना है, धरा क्या कहेगी, गगन क्या कहेगा, अगर हम नहीं देश के काम आएं आजाद, भगत और सिर्राम मत के सपनों का भारत तभी बन सकता है, जब स्वच्चता हो, चाए वो आंतरिक स्वच्चता हो, या भारी स्वच्चता, आईए सफ़ाई करते हैं गुरुवर में डूब जाए है, अस्तित्व अपना मिटाए है अरे पंडी जी, क्या बात है, या अन्तों बड़ा अच्छा दे लेते हैं आप, सब गुरुवर की गृपा है देखो, आप हम सीदा पॉइंट पे आते हैं, जी असल बात ये है, कि हमारे पार्टी के बड़े नेता जी है न, उन्हें आपके जैसे योग बक्ता की अबशकता है आप हमारी पार्टी जोइन कर लो, नेम फेम सब कुछ है से विया आरे भाई साब जी, हम नाम के लिए काम नहीं करते हैं, बलकि काम के लिए काम करते हैं, अपने गुरुवर के लिए काम करते हैं अरे पंडी जी, डेमो देने की कौन होगा सकता नहीं है, हम तो पहले से ही बहुत इंप्रेस हैं आपसे देखिए इसमें गाड़ी है बंगला है और पैसा तो इतना है कि चार पीडिया अलाम से खाएंगी लगता है गुरुवर हमारी परिक्षा ले रहे है परम पुजी गुरुदेव ने कहा है जो कुछ कर गुजरे उस पर एहंकार न करे बरम इतना ही सोचें कि हमारा चिंतन, मनोयोग और श्रम कितनी उची भूमी का निवासिका है कितनी बड़ी छलांग लगा सका है यही हमारी अगनी परिक्षा है जी हाँ भाई साब इसी में हमारे गौरो और समरपड की सार्दगता है अपने साथियों की स्राध्धा वा समता को घटने न दें उसे दिन दुनी राजचोगनी बढ़ाते रहें परम पुजि गुरुदेव की जैए देश भक्ती सिर्भारत मा की जैकार नहीं केवल बंदे मात्रम की हुंकार नहीं के वोई कट्रता के नाम पर यह मारकाट जिसमें देश और जलते जजवाद देश भक्ती तो मिलन सिखाती है देश के हर वेक्ती को भाय बनाती है देश भक्ती भासी के फंडे को गर्दन का मेल देती है चत्तान बनहस कर सीने पर गोली जेल लेती है देश भक्ति ने श्री रामत्स सितारा दिया था देश भक्ति आत्म निर्मान है ये दुनिया को पैगाम दो भारा अत्माता की